बस ये एक चीज आपकी डायबिटीज को तहस-नहस कर देगी और ब्लड शुगर को कंट्रोल करने का यह रामबाण इलाज है। आप इसे पानी के साथ या फिर चाय बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। यह स्वाद और सेहत के लिए काफी ज्यादा बेमिसाल है। और साथ में इस video में आप जानेंगे कौन-कौन सी आयुर्वेदिक दवाई का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि आपकी डायबिटीज की समस्या को बिल्कुल जड़ से खत्म कर देगी। तो प्लीज video को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें, क्योंकि यह video आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव और एजुकेशनल होने वाली है। और इस video में मुझे उम्मीद है आप बहुत कुछ नया सीख कर जाएंगे। चलिए बिना देरी के शुरुआत करते हैं। जो ये चीज के बारे में आज बात करने वाले हैं वो है इलायची। जी हाँ, हम इलायची के बारे में आज बात करेंगे। यह सब्जी से लेकर मिठाइयों में और माउथ फ्रेशनर के रूप में हरी इलायची का काफी ज्यादा प्रयोग किया जाता है और यह स्वाद और सुगंध बढ़ाने का काम करता है। यह डायबिटीज के मरीजों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। आप इलायची की चाय बनाकर पी सकते हैं, आप इलायची का पानी बनाकर पी सकते हैं, क्योंकि इलायची में काफी ज्यादा मात्रा में आपको कैल्शियम है, पोटेशियम है, एंटीऑक्सीडेंट जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जिसकी वजह से ये आपकी डायबिटीज को कंट्रोल करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। यह न केवल स्वाद बल्कि आपकी सेहत का भी खास ख्याल रखता है। और दुनिया भर में डायबिटीज की जो समस्या है उससे लोग, जो करोड़ों लोग हैं, वो इस समस्या से जूझ रहे हैं और इस बीमारी की वजह से आपके शरीर के जो दूसरे अंग हैं वो बहुत ज्यादा प्रभावित होते हैं, जिसकी वजह से डायबिटीज को साइलेंट किलर के रूप में हम लोग जानते हैं। और डायबिटीज में क्या होता है, बेसिकली जो इंसुलिन होता है वो सही से नहीं बन पाता है, जिसकी वजह से जो ब्लड शुगर का जो कंट्रोल है वो सही से नहीं हो पाता है। ब्लड शुगर का जो लेवल है आपके ब्लड में काफी तेजी से बढ़ने लगता है और ज्यादा गंभीर हालत होने पर, ज्यादा सीरियस पोजीशन होने के बाद ये काफी ज्यादा जानलेवा भी आपको हो सकता है। इसलिए आप इलायची का पानी बनाकर या इलायची की चाय बनाकर इस्तेमाल करने से डायबिटीज के मरीजों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद माना गया है। हरी इलायची का इस्तेमाल खाने में स्वाद को बढ़ाने के लिए किया जाता है या फीके से फीके खाने का भी स्वाद बढ़ाया जाता है। इलायची स्वाद में जितना ज्यादा बेमिसाल है उतना ही ज्यादा सेहत के लिए भी काफी ज्यादा बेमिसाल होता है। तो इस तरह से डायबिटीज के मरीजों को इलायची का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। इसको आप दो तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, इलायची का पानी बनाकर। और इलायची का पानी बनाने के लिए आपको करना क्या है, लगभग चार पांच इलायची आपको पानी में रात को भिगो देनी है और सुबह उठकर उस पानी को हल्का गर्म करना है। गर्म करने के बाद उस पानी को आपको ठंडा करिए या फिर हल्का गुनगुना रहने दीजिए, उस पानी का आप इस्तेमाल करिएगा। तो इससे आपकी जो ब्लड शुगर है वो कंट्रोल रहती है। और दूसरी, अगर आप इसकी चाय बनानी चाहें तो चाय बनाने का जो तरीका होता है, सबसे पहले आपको एक कप पानी लेना है और एक कप पानी में लगभग चार पांच आपको इलायची एकदम कूट कर डाल दीजिए, क्रश करने के बाद डालना है। और लगभग एक इंच का आपको अदरक का टुकड़ा लेना है, लगभग चार पांच आपको काली मिर्च लेनी है, उन्होंने भी हल्का सा क्रश कर लीजिएगा।
और लगभग एक इंच का ही दालचीनी का आपको टुकड़ा लेना है। इसको पानी में डालने के बाद इस पानी को लगभग चार से पांच मिनट के लिए आप इसे उबालिएगा और जब पानी उबलना शुरू हो जाए फिर उसमें एक कप आप दूध डाल दीजिएगा। दूध डालने के बाद इसमें एक हल्का सा उबाल लाइएगा और इसके बाद इसको छानकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफी ज्यादा अच्छी होती है। तो जो शुगर के मरीज हैं अगर उनको चाय पीते हैं तो इलायची वाली चाय उनको पीनी चाहिए और इस तरह से आप इलायची की चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं और इलायची का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने से यह हमारे शरीर में इंसुलिन का जो लेवल है उसको ये बढ़ाती है, जिसकी वजह से आपका जो ब्लड शुगर है वो आपका कंट्रोल रहता है। आप इलायची का जो ग्लाइसीमिक इंडेक्स होता है वो बहुत कम होता है, जो कि आपकी ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में काफी ज्यादा मददगार होता है। तो इस तरह से आप इलायची का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि हम आयुर्वेदिक दवाइयों के बारे में बात करें, कौन कौन सी दवाई हमें डायबिटीज अगर हो जाती है तो हमें इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें आप जैसे गिलोय का पाउडर है, विजयसार पाउडर है, सदाबहार पाउडर है, मधुमेहारी है, करेला जामुन जूस है, शुक्र मातृका वटी है और शिलाजीतावादी वटी है। आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी आपकी डायबिटीज को जड़ से खत्म कर देती हैं। इनके बारे में यदि आपको डिटेल जानकारी लेनी है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। यदि इनके संबंध में आपको कोई भी जानकारी लेनी है नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका सेटिस्फैक्टरी आंसर आपको दूंगा कैसे इस्तेमाल करना है, तो आप ये भी जानकारी मुझसे ले सकते हैं। तो फिलहाल ये video काफी बड़ी भी हो चुकी है और ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट video आज मैंने आप लोगों के लिए लेकर आया था। और डायबिटीज के संबंध में मैं पहले भी बहुत सी video बना चुका हूं, आप चाहें तो उन video को भी पूरा पूरा देख सकते हैं। एंड स्क्रीन पर आपको उनका लिंक दिखाई दे जाएगा। और मैं उम्मीद करता हूं आज इस video के माध्यम से आज आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा। और यदि video में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी है और आपने नया सीखा है तो प्लीज एक लाइक जरूर देकर जाइएगा। साथ में यदि आप मेरे YouTube channel पर आज पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक करिएगा, जिससे आने वाली हर video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फिलहाल यहां तक video को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट video में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।